Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra जैसे जैसे Delhi की तरफ बढ़ रही है वैसे वैसे राजनीतिक पारा चढ़ रहा है। विरोधी परेशान हैं, नए नए पैतरे आजमा कर यात्रा की राह में बाधा डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कांग्रेस देश के अहम मुद्दों पर फोकस कर रही है। उसी कड़ी में Delhi आने से पहले ही Rahul Gandhi ने मोदी सरकार को आड़े हाथों लिया है। तो क्या बोले Rahul Gandhi, देखते हैं ये रिपोर्ट। कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra Delhi की तरफ बढ़ रही है और कल यानी 24 दिसंबर को यात्रा राजधानी Delhi में प्रवेश कर जाएगी। ऐसे में राहुल की Delhi में एंट्री से पहले ही कड़ाके की ठंड ने भी राजनीतिक पारा चढ़ा दिया है। कांग्रेस के आरोप के मुताबिक बीजेपी देश में कोरोना का डर दिखाकर यात्रा को रोकने की कोशिश कर रही है, लेकिन कांग्रेस रुकने वाली नहीं है और आम जनता से जुड़े अहम मुद्दों से जनता का ध्यान नहीं भटकने देगी। इस बात के संकेत दिए Rahul Gandhi ने अपने एक ट्वीट में, जिसमें उन्होंने एक बार फिर सरकार को घेरते हुए महंगाई, बेरोजगारी का मुद्दा उठाया। राहुल ने लिखा, प्रधानमंत्री जी, Delhi की तरफ आ रहा ये जनसैलाब महंगाई, बेरोजगारी और नफरत के खिलाफ है। हम जनता का दर्द समझते हैं, तभी 500 का गैस सिलेंडर, सरकारी नौकरी और मुफ्त इलाज दे रहे हैं। आज देश के 100 में से 42 युवा बेरोजगार हैं। क्या हर घर बेरोजगारी और गरीबी ही आपका विकास है? Rahul Gandhi ने मोदी राज में बढ़ती महंगाई पर सवाल खड़े किए हैं। इससे पहले भी Rahul Gandhi ने स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से मिली चिट्ठी पर सरकार पर पलटवार किया था। राहुल ने कहा था कि सरकार ने यात्रा रद्द कराने के लिए नया आइडिया निकाला है। यानी Rahul Gandhi के तेवरों से साफ है कि बीजेपी कितना भी जनता को मुख्य मुद्दों से भटकाने की कोशिश कर ले, कांग्रेस जनता के मुद्दे उठाती रहेगी। dblive ki report.